Jammu Kashmir और Haryana में इंतखाबात का ऐलान कर दिया गया है। Election commission ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान किया कि Jammu Kashmir में 18 सितंबर से तीन मरहलों में वोटिंग होगी। Haryana में एक अक्टूबर को वोटिंग होगी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि Jammu Kashmir में वोटिंग तीन मरहलों में होगी। पहले मरहले की वोटिंग 18 सितंबर को, दूसरे मरहले की वोटिंग 25 सितंबर को और तीसरे मरहले की वोटिंग 1 अक्टूबर को होगी। वोटों की गिनती 4 अक्टूबर को होगी। इसी तरह Haryana में असेंबली इंतखाबात के लिए वोटिंग 1 अक्टूबर को होगी और वोटों की गिनती 4 अक्टूबर को होगी। Chief election commissioner Rajiv Kumar ने कहा कि Jammu Kashmir के लोग तस्वीर बदलना चाहते हैं। Jammu Kashmir के लोगों ने तशद्दुद को मुस्तरद कर दिया है। उन्होंने कहा कि वोटर लिस्ट 20 अगस्त को जारी की जाएगी। उन्होंने कहा कि अवाम ने इंतखाबात के लिए जोश व खरोश का मुजाहरा किया है। Election commission को Jammu Kashmir में 30 सितंबर से पहले असेंबली इंतखाबात भी कराने थे। ये वक्त सुप्रीम कोर्ट ने तय किया था। कमीशन ने हाल ही में Jammu Kashmir और Haryana का दौरा किया था ताकि इंतखाबात से मुतालिक तैयारियों का जायज़ा लिया जा सके। Chief election commissioner Rajiv Kumar ने मज़ीद कहा कि Jammu Kashmir के तमाम उम्मीदवारों को उनकी सियासी जमातों के मुतालबे के मुताबिक ज़रूरी सिक्योरिटी फराहम की जाएगी। साल 2019 में मरकज़ी हुकूमत ने आर्टिकल 370 को मनसूख किया और Jammu Kashmir को दो मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाके Jammu Kashmir और लद्दाख में तकसीम किया। Chief election commissioner Rajiv Kumar ने यहाँ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस बहुत इंतज़ार के इंतखाबात के प्रोग्रामों का ऐलान करते हुए कहा कि Jammu Kashmir की नब्बे असेंबली सीटों पर सतासी लाख वोटर हैं, जिनमें बयालीस लाख ख़वातीन भी शामिल हैं। वोटिंग के लिए कुल ग्यारह हज़ार आठ सौ अड़तीस पोलिंग स्टेशन हैं। इसी तरह Haryana में एक अक्टूबर को वोटिंग होगी। Jammu Kashmir और Haryana के इंतखाबी नताइज चार अक्टूबर को आएंगे। Haryana के कुल बाईस अजला की नब्बे सीटों में से जनरल सीटों की तादाद तिहत्तर है, जबकि एस सी की सत्रह सीटें होंगी, जबकि यहाँ एस सी की एक भी सीट नहीं है।